तो दोस्तों, अगर आप भी जो है रसोई गैस की टंकी को जो है चार सौ पचास रुपये में लेना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, ये कोई मजाक नहीं है, एक्चुअली गवर्नमेंट की एक स्कीम है जिसके अंतर्गत जो है घरेलू गैस सिलेंडर जो है चार सौ पचास रुपये में आपको मिलेंगे। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर जो है एक रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसका भी जो है एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है। तो वो कौन कौन से लोग हैं जो इस स्कीम का फ़ायदा ले सकते हैं, कौन सा एप्लीकेशन आपको यहाँ पर भरना होगा, आज के इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन आपको डिटेल से देने वाला हूं। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, इसी तरह का कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित मालवीय, आप देख रहे हैं MNS DIGITAL यूट्यूब चैनल। तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर आपको जो है घरेलू गैस सिलेंडर किस तरह से साढ़े चार सौ रुपये में मिलेगा, उसके लिए आपको कौन सा आवेदन फॉर्म फिल करना होगा। तो दोस्तों, आप सभी की जानकारी के लिए मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो है एक स्कीम को लॉन्च किया गया था जिसका नाम था लाडली बहना योजना स्कीम, ठीक है ना। तो इस योजना के अंतर्गत जितनी भी ऐसी महिलाएं हैं जिनका लाडली बहना योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन है, उनके नाम से उज्ज्वला गैस कनेक्शन लिया गया है। तो उन सभी को जो है उज्ज्वला गैस कनेक्शन की जो टंकी है साढ़े चार सौ रुपये में मुहैया कराई जाएगी। मतलब अब आपको जो है गैस टंकी लेने के लिए नौ सौ रुपये, हजार रुपये खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। यहां पर आपको चार सौ पचास रुपये में ही गैस टंकी मिल जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको यहां पर एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसका एक छोटा सा प्रोसेस है। तो उस रजिस्ट्रेशन को करने के लिए आपको सबसे पहले तो एक फॉर्म को फिल करना होगा, जैसे कि आप इस समय स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये वाला फॉर्म जो है आपको हमारे telegram Channel पे भी मिल जाएगा। telegram Channel का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वाले फॉर्म को आप जो है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों, इस वाले फॉर्म को फिल करके आपको कहां पर जमा करना होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, चलिए वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। तो दोस्तों, जिन भी महिलाओं का जिनका लाडली बहना योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन है, सबसे पहले तो उनको जो लाडली बहना का प्रमाण पत्र दिया गया था वो प्रमाण पत्र यहाँ पर लगेगा। उसके बाद में जो भी गैस एजेंसी से उनका उज्ज्वला का पासबुक बनाया गया है, उस पासबुक की आपको फोटोकॉपी करवा लेनी है। साथ ही साथ यहाँ पर अपना आधार कार्ड, समग्र आईडी कार्ड और जो आपकी बैंक पासबुक है उसकी भी आपको एक फोटोकॉपी करा लेनी है। ये चारों डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर लगेंगे और आपको इस वाले फॉर्म को इसके साथ में अटैच करना है। सारी इन्फॉर्मेशन को आपको जो है फिल करना है और इस वाले फॉर्म को जहां पर आपने लाडली बहना योजना के अंतर्गत जो है रजिस्ट्रेशन कराया था वहीं पर जाकर इस वाले फॉर्म को सबमिट कर देना है। जैसे कि आपने पंचायत से कराया था तो आपको जो है इस वाले फॉर्म को आपके पंचायत में जाकर सबमिट करना है। अगर आपने जो है आंगनबाड़ी केंद्र से करवाया था, आपको जो है इस वाले फॉर्म के साथ में जो भी डॉक्यूमेंट है उन सभी को जो है अटैच करना है और जहां से भी आपने लाडली बहना का पंजीयन कराया था वहां पर जाकर इसको सबमिट कर देना है। दोस्तों, ये रजिस्ट्रेशन अगर आप करते हैं तो आपको जितना भी पैसा मतलब टंकी का आपसे लिया गया है एक सितंबर के बाद में, उन सभी पर जो है चार सौ पचास रुपए छोड़कर बाकी का जितना भी अमाउंट है वो सारा का सारा जो भी अकाउंट नंबर आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे उसमें सब्सिडी के तौर पर आपके अकाउंट में डाल दिया जाएगा। और उसके बाद आप जो है जितनी भी सारी टंकियां लेंगे उन सभी पर आपको जो है मात्र चार सौ पचास रुपये लगेंगे। मतलब मान लीजिए एक हज़ार रुपये की टंकी है, सब्सिडी अमाउंट आपके खाते में सेटल कर दिया जाएगा। आपको जो है यहाँ पर टंकी का अमाउंट साढ़े चार सौ रुपये ही लगेगा। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है घरेलू गैस सिलेंडर को जो है साढ़े चार सौ रुपये में ले सकते हैं अगर आपका जो है लाडली बहना योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन है और आपके पास में उज्ज्वला गैस का कनेक्शन है तो। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो देखने के बाद आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में किसी भी तरह का कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ उज्ज्वला कनेक्शन के लिए है जो नए रजिस्ट्रेशन वो भी स्टार्ट हो चुके हैं, उस पर भी मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूं कि किस तरह से आप जो है उज्ज्वला के अंतर्गत फ्री में गैस कनेक्शन ले सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको पूरा प्रोसेस डिटेल से बताया है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कर दीजिए। अगर आप जो है हमारे फेसबुक पेज से इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर से कर लीजिएगा। इसी तरह का कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल पे मिलता रहता है। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।